सासिकल प्यारे विद्यार्थियों मैं तोड़ा सब्दा अपने यूटूब चैनल ते बहुत-बहुत स्वागित करना है असी आज दी इस वीडियो दे विच मेरिटोरिय स्कूल इंट्रेंस अग्जाम जो की 2022 दे विच कंडक्ट करवाया गया ऐसी क्लास 11 दे लई ते आज दी इस वीडियो दे विच असी इस दा साइंस दा पार्ट डिस्स करांगे इस तो पहला असी मैद दा पार्ट डिस्स किता है ताँ वीडियो शुरू करने तो पहलना अगर तो सी चैनल देन नमें हो यह तक चैनल नो सब्सक्राइब नहीं किता था प्लीज पहला चैनल नो सब्सक्राइब करो दे इस दे नाल बेल आइकनों प्रेस करो ताकि हरी इन्फरमेटी वीडियो दे नोटिफकेशन तो अड़ तक सब तो पहला पहुंँ सके अगर दन वीडियो अच्छी लगे थे वीडियो लाइक और शेयर जुरूर करना तो इस दे नालीज शुरू कर दे हैं साइंस ता पार्ट कोशन नंबर 66 है पहला प्रशन है जिस दे वेचे कि रिजिस्टेंस ओफ कंड़क्टर डिपेंड्स अपॉन कि किसे चालक दा प्रतिरोध है ओ किस ते निर्ब्र कर दा है चालक दी लंबाई ते उस दे परी खेतर काट केतर फल जन्हों सी एरिया ओफ क् दाक्टर जा उस दे पदार्थ दी प्रकृति यहां ऑप्शन डी है सारे इस दा जो राइट आंसर है ऑप्शन डी आजेगा कि जड़ी अर्जिस्टेंस है ओ डिरेक्टली परपोर्शनल ओना जी लेंग्ट दे इन्वर्सली परपोर्शनल दा एरिया ओफ क्रॉस सेक्शन ते उस दो बाद जड़ी इस दे विच असी जो दो सी प्रपोर्शनल्टी दा साइन खतम करते हैं दे सारे इकोल यह आजन्द है अर्जिस्टिवीटी एल बाई यह जड़ी अर्जिस्टिवीटी है यह डिपेंड करती है नेच्चर ओफ मटीरियल दे उपर इस करके जा धन्हें करते हैं। झाल झाल कोश्चन नमर शिक्स्टी सेवन है जिससे विच वट डाज दा थाम इंडिकेट एक्कॉर्डिंग टू फ्लेमिंग लेप्ट एंड रूल कि फ्लेमिंग खबा हाथ नेजम बिच अंगुठा की दरसांदा है चुम्बक खेतर दी दिशा बिजली खेतर दी दिशा जब बिजली ता रा दी दिशा जा चालक दी गती तो जड़ा फ्लेमिंग जड़ा लेफ्ट एंड रूल है इसे विच फोर फिंगर मिडल फिंगर ते थाम् फिंगर है नूँचली परपेंटिकलर हुन्दे है और जिसे विच जड़ी फोर फिंगर है ओ दस दिया सहनों magnetic field, तो जड़ी middle finger है, उदसदी है, direction of current, तो जड़ा thumb है, वो indicate करता है, direction of force, जा तुसी कह सकते हो, direction of motion of conductor, तो option D, इस जो है, right answer आजाना है, next question है, question number 68 है, जिस दे भीचे, the phenomenon of electromagnetic induction, कि बिजली, चुम्बक प्रेर्म दी जड़ी खटना है, उस दा जो option तो इससे दे तो सी, सब तो पहली option तो सी है, process of charging a body, तो इस दा जो right answer आजाना है, electromagnetic induction, यह है, producing induced current in a coil, due to relative motion between magnetic and coil, magnetic and coil, दे वीच, जदो current inducer हैं, EMF inducer हैं, वो जड़ा phenomenon है, उन्हों से कहने है, electromagnetic induction, इस दे वीच, option C बेचागए, कि कुंडली, अते चुम्बक दे बिच, सापे की कती, दे कारण कुंडली वीच, प्रेरित बिजलीता रहा, पैदा करना, उन्हों से कहने है, electromagnetic induction, उस सो बाद, नेक्स कोशन है, त्री resistance दे दी है, दो ओम, पंज ओम, ते, दस ओम, ये parallel दे बिच, connect है थे, आसी, total resistance, करनी है जो दोसी total resistance calculate करनी है एफ फार्मूला लगाने है जिससे विछ आर वन आ गया सा देखो 2 ओम आर्टू आ गया एक बटा पांज ते आर थ्री आ गया इक बटा दस तो इस दा सी LCM लबाँगे, यह LCM दी calculation कराँगे, ते 5 आजएगा है, ते 2 आजएगा है, ते 1 आजएगा, यह 30 को किना नहीं, 8 बटा 10, यह total आगया, 80 ते जोदो 80 दी value करणाँगे, जनी कि total resistance करणाँगे, cross multiply कराँगे, ते यह आजएगा है 8, sorry 10 बटा 8, reverse हो जनी value, तो जोदो तुसी इननों divide करोगे, ते इस दा answer आजएगा 1.25 यह इस दा राइट आजएगा option C इस दा जो है, राइट आजएगा option C इस दा राइट आजएगा next question है which among the following disease is not sexually transmitted hate लिखे हैं विच चूँ केड़ी जड़ी बीमारी है, लिंगी तोड़ते नहीं फैल दी जिस दे विच option A है सफलिस गिलर्ड, AIDS ग्रेणिया option B, इस दा जो है राइट आजएगा जी गॉइटर जिननों आजएगा गिलर्ड next question है 71, जिस दे विच who proposed the theory of evaluation जीव विकास दा सिदान्त किसने दिता जीव विकास दा जड़ा सिदान्त ओ किसने दिता option D is the right answer आज़ी Charles Darwin Charles Darwin is the right answer option D next question है a sexual reproduction in the Gist takes place जीष्ट खमीर जिसे विच अलिंगी प्रजाजन किस दुआरा हुंदा है is the option D आजएगा जीव बड़िंग दुआरा option D आजएगा जीव बड़िंग दुआरा is the right answer है next question है which of the following is non-reunable source of energy कि हेट लिखे है विच हो किहड़ा उर्जादा नानवी करन जोग सोमा है solar energy, the enable, wind energy, tidal energy और option B is the right answer है जी petroleum option B is the right answer है next question है 74 जिस्ते विच कि an example of homogolus organ कि समजाद अंगा दा उदारन समजाद अंगा दा उदारन जिस्ते विच कि प्रानिया दे जड़े शरीर दे जड़े अंग दे जड़ी उत्पती ते जड़ी स्रचना है वो इक कोजे ही होंदी है पर उना दे काम जड़े है अलग अलग होंदी है is the option D आजेगा all of the above जिस्ते विच सड़ा हाथ अते कुत्ते दा अगले अगला पैर अलू अते कादिया तिड़ा सड़े दान्द अते हाथी दे दान्द उपरोक्त सारे जिस्ता मतलगी श्रीर दे इद्दा दे यांग जिना दी उत्पती दे सरचना एक समान होंदी है लेकिन उना दे जिड़े काम में हो अलग अलग होंदी है नेक्स्ट कोश्चन है SI unit of power lens lens दी जड़ी शक्ती है power है उसदा SI जड़ी इकाई है उसदा unit की है तो उसदा unit option A आजएगा diopter is the right answer है जड़ा lens दी जड़ी power है उन्होंवसी diopter दे नाल next question number 76 which electrolysis of water which gas is formed on cathode की पानी दे बिजली अपगटन दोरान cathode दे केड़ी गैस बन दी है तो इसदा जो right answer हाजएगा hydrogen option A is the right answer हाजएगा की cathode दे केड़ी गैस बन दी है hydrogen अगर सा डेगोर अनोड दे पुच्छा जन दा है ते अनोड दे गैस बन दी है जी oxygen यह जाद रखना cathode दे hydrogen ते अनोड दे oxygen according to this question जो पुच्छा गया की cathode दे दे option A is the right answer हाजएगा की hydrogen उस्तवाद 77 है जिस दे विच है की magnetic lines जड़ी है जुम्ब की खेत द्माद घ्रेभव एक दूजा नोँ नभे डिग्री दे कट दी है एक दूजा नोँ सथे डिग्री दे कर दीσα एक दूजा नोँ पहिंत dzisiaj डिग्री दे कर दिए ज़ा एक दूजा नुं नहीं कर देया नेक्स्ट कोशें इस देविच कीड़ी गेस जड़ी है उसे बइस मेइजिज देना किरया कर दिया तक केड़ी मत लेहीं भाप हो आ है जिमें दुसी दिख सब्यों कि जिंक A है इसनों ऐसी एरेक्ट करदें है सलफ्यूरिक ऐसर देनाल इस जा रिजल्ट की बंजनते है जिंक सलफेट प्लस हाइड्रोजन Option B is the right answer Option B Hydrogen is the right answer Next question What is the chemical formula Of the bleaching powder की रंग काट powder ता जड़ार साइनिक सूतर है उसदा की formula Option C is the formula C-A-O-C-L-2 जिन्हों सी कहने है Calcium Hypocloride Calcium Hypocloride जिन्हों सी कहने है Bleaching powder और bleaching powder एक हलके पीले रंग दा पोडर होंदा है और जिस दे विच जो की पानी दे विच स्लूएबल है और जिस दे नाल इस जड़ी है strong smell भी होंदी है कलोरीन दे कारण ते पानी दे विच जड़े छोटे छोटे जिवान नों दे है उन्हान उमारां दे ले यह सी bleaching powder दा जड़ा इस्तमाल कर दे है पानी दी टैंक की है दे विच जड़ी जड़ी पोडर पनने है और उस दा जो सिम्बल है वो है C-A-O-C-A-O-C-L-2 यानि की calcium hypo coloride उस सो बाद next question number 80 है जिज़े विच है की which one of the following types of medicines is used treating the indiation की हेट लिखे हैं विच हूँ किस किसम दी दवाई जड़ी है बद हजमी दे इलाज दे लई वर्ती जड़ी है इस दा option B या जाएगा antacid antacid जड़ा की बद हजमी दे लई वर्ती जड़ी है as a medicine दो उरते next question number 81 है जिससे विच दा metal having high melting point find a pair of metal which have very low melting point ता ता पिगलाओ दरजा उच उन्द है हेट लिखे हैं विच दा ता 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 उच जोड़ाओ दरजा बहुत कट उन्द है option B is the right answer galmium ते cesium galmium galmium ते cesium option B is the right answer आजाएगा उस दो बाद है next question है जिससे विच दा से है कि according to the reactivity series find correct sequence of the metal in order of increasing resistivity इस दो असी टेवल तो दिख सकते हैं नो तो यह तुसी दिख सकते हो जो metal the reactivity है सब तो जादा जड़ी most reactive metal है potassium है उस दो बाद sodium है lithium है barium है calcium है magnesium है aluminium है magnesium है chromium iron ठीक है जी इस दो असी इस दा जड़ासी question देविच दसने increasing order तो option A इस दा जो है right answer आजएगा and नो असी increasing order देविच दसने उस सब्सक्राइब नेक्स्ट कोश्चन है 83 जज़े विच है कि गंगा action plan वाज started कि गंगा सफाई जड़ी जोजना शुरू किती गई option 1982, 1983, 1984, 1985 इस दा राइट आंसर आना जी 1985 जड़ा कि गंगा दी सफाई दी जोजना जड़ी 1985 देविच शुरू किती और जिस देविच कि गंगा दे किनारे जड़ी शैर और कारखाने यां जड़ी गंदे और जहरीले पानी नो साफ कर अंदले जड़ी प्लांट लगाएगे जड़ी जोजना 1985 देविच जड़ी जोजना शुरू किती गई उस तो बाद नेक्स्ट कोश्चन है कि हो मैनी एटम ऑफ ऑक्सिजन कंबाइन तो फॉर्म वन मोलेक्यूल्स ऑफ ऑजेन ऑजान कि आजान दे किन्ने परमानू मिलके ऑजान दा एक अनू बना दे ते एक इन्ने परमानू जी ओ थ्री देनाली नोसी डेनोट करने है ऑजान तो आजान एक कंपाउंड ऑफ ऑक्सिजन है जीदे विच थ्री एटम ऑफ ऑक्सिजन एलिमेंट दे जड़े एक अठे हुन दे है और आजान तो नहीं पता है कि ए लेयर है जड़ी की आजान गैस जड़ी की प्रोटेक्ट दा अर्थ फ्रॉम दा अल्ट्रा वाइलेट री कमिंग फ्रॉम सन जड़ी सूरज तो अल्ट्रा वाइलेट रीज आंदी है उन्नों प्रोटेक्ट कर दी है अजान लेयर ते इस दा जो राइट आंसर आजेगा जी ऑप्शन सी आजेगा जी अजान विच जो ऑक्सिजन दे जड़ी मॉलिक्यूल से उतिन दे ऑप्शन सी इ नेक्स्ट कोशन है एटी फाइफ जी से विच फुल फॉर्म दसनी है यू एन एपी इदी फुल फॉर्म दे युनाइट नेशन इन्वायरमेंट प्रोग्राम यूनाइट नेशन इंवायरमेंट प्रोग्राम यह इस दा जो है राइट आंसर है उस तो बाद नेक्स्ट गैस कि बायो गैसे विच जड़ी केड़ी गैसे जड़ी वदेरी मात्रा दे विच पाई जन्दी है ते इस दा राइट आंसर ऑप्शन सी या जी मिथेन जिस दा फार्मूला सी एच फोर मिथेन इस दा जो है राइट आंसर है उस वाद नेक्स कोशन है जिस दे विचे की डैश इस यूज तो मेक इस सुलर सेल सुलर सेल मना अनवास थे की यूज किता जन्द है कॉपर जिंक कलमेनियम सिलिकॉन ते ऑप्शन दे या जैगी सिलिकॉन माटेरियल जड़ा यूज किता जन्द है उस वाद है सम आफ था इनरजी ड्राइट फोर मिएट इज स्टोर इन अबर बोडी इन दी फॉर्मम कि साड़े द्वारा खादेगे पोजन तो उत्पन उर्जाद कुछ पाग सा दे श्रीर विच डैश दे रूप विच जमा हो जन्द है तो ऑप्श इस इन फंस आजना जी ग्लाइकोजन ग्लाइकवजन इस जो राइट आनसर आना है जड़ा कि साडि बोडी स्टोर करके रख दी है और जिस विच स्टोर कर दी है जन्द की मसल वेच और लीवर वेच और जोदों वी इस जड़ी ज़रूरतों डिये ओ एत्तों जड़ी ज़रूरत है, पूरी करलें दी है, अनुवसी कहलें है, ग्लाइकोजन, जड़ा की कनवर्ट करता है, एनर्जी नो, जड़ों सदी बोडी नो, एनर्जी दी ज़रूरत है, ते ग्लाइकोजन उन्नो, कनवर्ट करता है, एनर्जी देवेच, जड़ी की सदी ब गैस टीक स्पेस की नुक्खी सा पर नाली दे किस पाग विच गैसा दा अदान पर नान हुन्दा है तो इज जो राइट अंसर आजाना है Option B is the right answer आजाना जी L वीलोई L वीलोई is the right answer आणा है जेड़े की present in the lungs A, lungs ते विच विच हुन्दा है और नेक्स्ट कोशन है नेम दा इंस्टूमेंट यूज टू मिजर दा ब्लड प्रेशर कि ब्लड लहु दवाब नू मापन देले जनतर है उस दाद उसी नादसने आप्शन है बेरोमेटर, थर्मोमेटर, गल्वैनोमेटर ते आप्शन सी है सफी गमो मैनोमेटर सफी गमो मैनोमेटर सफी गमो मैनोमेटर ओप्शन सी इस दा राइट आंसर आजी सफी गमो मैनोमेटर इस दा राइट आंसर है उस दाद बीच ओद फॉल्विंग सेचुरेटेट कॉर्बन कंपाउंड की हेट लिखे हैं केड़ा संत्रिप्त कार्बन जोगिक है option A is C2H6, C2H4, C2H2, C3 तो इस दे विच असी एक अलकेंदा फार्मलों लोगाने है जिड़ा हुँदा CnH2n प्लस 2 ठीक है जी? और जिस दे विच है कि अगर C2 है तो अथे साथ दुको C2 आजाएगा तो एथे N दी वैले जो दे C2 पूट करांगे तो किन्दा आजाना है 2 ते 2, 4 ते प्लस A2 करांगे ते 6 यानि कि C2 ते H6, A जड़ा सादे को संत्रिप्त हाइड्रो कार्बन आएगा जिन्हों सी कहने है सेचुरेटेड कार्बन कंपाउंड option A is the right answer आजाना है नेक्स्ट कोशन है जिसे विचे molecules of the soap are sodium और potassium salt along the chain कि साबन दे अनू लंबियां लडियां वाले डैच दे sodium जाँ पोटेशियम दे लोन उन्देहन ते option इस दा की है alcohol, ketone, aldehyde यहां आजेगा सादे कोल कार्बाक्सलिक तिजाब option D या इन है कार्बाक्सलिक acid कार्बाक्सलिक acid इस दा जो है right answer आजेगा option D दा next question which of the following plant hormones inhabit growth कि हेठ लिखे हार्मोन विच केड़ा वादा रोकन वाला हार्मोन है तो इननों सी कहने हैंगे absicthisab absicthisab जड़ा की हार्मोन दे वाद देनों रोकदा है absicthisab option B इस दा जो है right answer आजेगा उस सवाद next question है कि what is the speed of light in vacuum vacuum दे विच जड़ी light दी speed है किन्य हों दी है तो option C आजेगा तिन गुना दस दी पावर आठ ए इस दा जो है right answer है उस सवाद next question थोड़ा clear नहीं है उस सवाद next question है 97 जिस दे विच भीच ओफ following is not a physical factor of the ecosystem का प्रस्तिथिक प्रवंद विच हेट लिखे है विच केड़ा पोतिक कारक नहीं है पोदे बर्खा तुप मिट्टी इस दे जो right answer option B आजाना जी उन्हों पता है कि जड़े अवाइटिक फेक्टर होंदे है उसे विच नॉन लिविंग फेक्टर है और नॉन लिविंग फेक्टर होंदे है नॉन लिविंग फेक्टर है नॉन लिविंग फेक्टर नॉन दो पार्ट विच डिवाइड केता है दे फिजिकल ते केमिकल फिजिकल दे चाहिए दे एर सनलाइट ते स्वाइल केमिकल दे चाहिए दे नाइट्रोजन ऑक्सिजन केल्शियम तो इस करके option B इस दा जो है राइट आंसर आजएगा उस तो बाद next question है the image formed by the concave mirror is observed to be virtually erected and large than the object but should be position of the object कि किसे वस्तु दा अब्तल दर्पन द्वारा बनाया प्रतिबं अबासी सिद्ध अते वस्तु तो वड़ासी तब वस्तु दी जड़ी स्थिती है ओ की होनी चाहिए दिया है कि दर्पन दे द्रूब अते मुख फोकस दे विचकार दर्पन दे द्रूब अते मुख फोकस दे विचकार यानि कि between the pole of the mirror and its principal focus option D is the joy right answer आजाएगा next question 99 आजाएगा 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